आज हम इस वीडियो में ये जो टेबल है, इस टेबल में ट्रिगुनामितिक रेशियो का जो एंगल वेलो है, उसको हम कैसे इजी तरीके से याड रखेंगे, उसकी बारे में डिसकास करेंगे इस टेबल को याड रखने के लिए हमें जाज साइन का वेलो याड होना चाहिए, मतलब 0 दिग्री से 90 दिग्री तक एंगल वेलो याड होना चाहिए, उसी की मदद से हम बाकी जो ट्यूनामितिक रेशियो है, सब का वेलो निकाल सकते है, बहुत ही इजी है, तो साइन 0 दिग मतलब यह आएगा इधर, next इसको लिखना है इधर, root 3 by 2, इसको लिखना है इधर, 1 by root 2, इसको लिखना है इधर, and यह आजाएगा इस प्लेस में, तो ऐसे होगा cos का विलो, तो इधर हमें यह देखने को मिल रहा है, sin 45 degree, equal to cos 45 degree, equal to 1 by root 2, मतलब sin cos 2 का, 45 degree का जो value है, angle value है, वो same है, वो क्या है, 1 by root 2 है, तो जास्त हमें sin का यह value याड रखना है, तो उसी के value को जब हम reverse कर डेंगे, cos का value मिल जाएगा, तो इसमें हम बहुत इजी से यह याड रख सकते है, कि sin 45 degree and cos 45 degree, इन दोनों का value, same होगा, वो होगा 1 by root 2, अभी हम 10 का value निकालना चिखेंगे, तो 10 के लिए एक formula यूज़ कर डेंगे, 10 theta equal to sin theta by cos theta, इस formula को हम यूज़ कर डेंगे, यह तो theta है, theta क्या है, theta है angle, मानलो हमें अभी value चाहिए 0 degree का, 0 degree का value चाहिए, तो हम क्या करेंगे, 10 0 degree equal to sin 0 degree by cos 0 degree कर डेंगे, तो sin 0 degree का value क्या है, 0 है, cos 0 degree का value क्या है, 1 है, जब हम किसी भी number से 0 को divide करेंगे, तो finally value क्या मिलेगा, 0 मिलेगा, तो 0 आ जाएगा, इसमें value, अभी हम 10 30 degree का value निकालेंगे, थिता equal to 30 degree, तो 10 30 degree equal to sin 30 degree by cos 30 degree, तो sin 30 degree का value क्या है, sin 30 degree का value है, 1 by 2, cos 30 degree का value है, root 3 by 2, तो इसमें denominator 2 है, इस 2 की साथ, इस 2 को हम कैंसल कर सकते है, उपर रहेगा 1, निचे रहेगा, root 3, यह हो जाएगा 10 30 degree का value, 1 by root 3, तो इधर हमें लिख देना है, 1 by root 3, next, 45 degree का अगर हम value निकालेंगे, 45 degree, तो sin 45 degree by cos 45 degree हो जाएगा, तो sin 45 degree का value क्या है, उसको हमें लिखना है, divided करना है, cos 45 degree से, sin 45 degree का value है, 1 by root 2, cos 45 degree का value है, 1 by root 2, दूनों सेम है, तो दूनों को हम क्या कर सकते है, यह से bracket डेकर एक बार ही cancel कर सकते है, विखना जाएगा 1, तो 10 45 degree का value हो जाएगा 1, तो 10 60 degree का अगर हम value फाइड करेंगे, तो sin 60 degree by cos 60 degree हो जाएगा, cos 60 degree, तो sin 60 degree का value है, root 3 by 2, cos 60 degree का value है, 1 by 2, तो यह 2, यह 2 cancel हो जाएगा, रहेगा root 3, तो इधर हमें value put कर देना है, root 3, अभी हम 10 90 degree का value फाइड करेंगे, 10 90 degree, तो sin 90 degree by cos 90 degree हो जाएगा, जस्थ हमें यह जो formula है, इस formula को apply कर देना है, तो इसके लिए हमें क्या याद रखना पड़ेगा, sin का value याद रखना पड़ेगा, sin का angle value जब हमें याद रहेगा, उसी value से हम cos का value बहुत इज़ी से निकाल सकते है, मतलब अगर हमें sin and cos दुनों value याद होगा, तो बहुत इज़ी से हम बाकी सभी value को निकाल सकते है, at least हमें sin का angle value याद रखना पड़ेगा, तब हमें बाकी जो trigonometric ratio है, उसका angle value निकालने में easy होगा, तो sin 90 degree का value पूट कर देंगे, 1 है, cos 90 degree का value है, 0, 0 से हम किसी number को divide नहीं कर पाएंगे, तो उसका answer बन जाएगा nd, मतलब not defined, तो हम इसको कह सकते है not defined, not defined, तो उसको हम nd लिख देंगे, not defined, उसको हम fine नहीं कर पाएंगे, cot का जो angle value है, उसको निकालने के लिए हम क्या कर देंगे, cot theta equal to cos theta by sin theta है, इस formula को हम use कर देंगे, तब हमें cot का सभी angle value मिल जाएगा, अगर हम साहे तो इस formula को भी use कर सकते हैं, अगर हम साहे तो cot theta equal to 1 by 10 theta है, इस formula को भी use कर सकते हैं, इन दोनों में से किसी एक को use करने से ही cot का सभी angle value निकाल के आ जाएगा, for example, अभी हम 30 degree का value निकाल के रिखेंगे, cot 30 degree, equal to हम क्या लिख सकते हैं, अगर हम इस formula को use कर रहेंगे, तो 1 by 10 30 degree, तो 1, 10 30 degree का value क्या है, 10 30 degree का value है 1 by root 3, तो उसको next लिखेंगे तो 1 into root 3 by 1, तो finally क्या रहेगा, root 3 रहेगा, root 3 होगा cot 30 degree का value, इधर हम लिख सकते हैं, root 3, अगर हम चाहे तो इसको एसे भी समाझ सकते है, cot का angle value निकालने के लिए, हम अगर 10 का जो angle value है, उसको अगर उल्टा करके लिख देंगे, तब हमें cot का सभी angle value मिल जाएगा, for example, cot का हमें 60 degree angle value चाहिए, तो उसको उल्टा करके लिखना है, तो root 3, root 3 की निचे 1 है, उसको उल्टा करके लिखेंगे तो क्या होगा, 1 by root 3 हो जाएगा, यही होगा cot 60 degree का value, 1 by root 3, तो 10 and cot, इतन दोनों के लिए, जो 45 degree angle value है, वो सेम ही रहेगा, वो होगा 1, इसको अगर हम निकालना चाहिए, तो निकाल सकते है, for example, cot 45 degree equal to 1 by 1045 degree, तो उपर है 1, निचे 1045 degree का value कितना है, 1 है, तो 1 divided by 1 equal to क्या बन जाएगा, 1 हो जाएगा, मतलब 10 and cot दोनों का 45 degree का angle सेम ही रहेगा, sin and cos में 45 degree का angle value सेम रहेगा, sec and cosec में 45 degree का angle इन दोनों का सेम ही होगा, अभी हम cot 0 degree का value निकालेंगे, बहुत ही easy है, cot 0 degree equal to cos 0 degree by sin 0 degree, इस formula को अगर हम use करेंगे, तब भी answer आजाएगा, अगर हम सहे तो cot 0 degree equal to 1 by 10 0 degree, इस formula को use करेंगे, तब भी हमें answer मिल जाएगा, इन दोनों में से किसी एक formula को use करके, हम इसका value निकाल सकते है, cot 0 degree equal to value है 1, sin 0 degree equal to value है 0, तो 0 से हम किसी number को divide नहीं कर पाएंगे, तो यह क्या बन जाएगा, not defined, not defined, सेम इसमें भी अगर हम solve करना साहे, तो ऐसे solve कर सकते है, यह हो गया 1, 10 0 degree, 10 0 degree का value है 0, तो 0 से हम किसी number को divide नहीं कर पाएंगे, तो यह बन जाएगा not defined तो ऐसे भी हम solve कर सकते है cot 90 degree का फेलो निकालेंगे cot 90 degree equal to हम लिख सकते है 1 by 10 90 degree 1 10 90 degree का फेलो क्या है nd मतलब not defined to not define की जगा पर हम क्या put कर सकते है nd equal to हम लिख सकते है उपर होगा numbers numbers आएगा numbers निच्छे होगा 0 तो हम लिख सकते है 1 nd के जगा पर उपर लिख देंगे 1 by 0 next हम क्या कर सकते है 1 into 0 by 1 1 से 0 को जब divide करेंगे 0 into 1 finally क्या आजाएगा 0 आजाएगा तो 0 होगा cot 90 degree का फेलो अभी हम sec का angle value निकालेंगे यह बहुर ही easy है sec का angle value निकालने के लिए हम क्या करेंगे cos का जो angle value होगा उसी को उल्टा करके sec में लिख देंगे तब हमें sec का angle value मिल जाएगा for example हमें sec 0 degree का फेलो चाहिए तो हम क्या करेंगे cos 0 degree का जो angle value है वो कितना है वो है 1 उसको उल्टा करके लिखेंगे तो इसके नीचे 1 है, मतलब 1 by 1 हो जाएगा, finally 1 आएगा, तो sec 0 degree का value हो जाएगा 1, next अगर हमें 30 degree का value निकालना है, तो हम क्या करेंगे, 30 degree के लिए cost जो 30 degree value होगा, cost 30 degree value क्या है, cost 30 degree का value है, root 3 by 2, उसको sec 30 degree में उल्टा करके लिख देना है, 2 by root 3, यह हो जाएगा sec 30 degree का value, 2 by root 3, next हम sec 45 degree का value निकालेंगे, तो cost 45 degree का value है, वो क्या है, 1 by root 2 है, उसको हमें sec 45 degree में उल्टा करके लिख देना है, मतलब root 2 उपर होगा, नीचे 1 होगा, finally क्या आएगा, root 2 आएगा, उसको हमें इधर लिख देना है, root 2, next लिखना है sec 60 degree का value, तो sec 60 degree का value निकालने के लिए हम क् कर देंगे, cost 60 degree का जो value है, वो क्या है, 1 by 2, 1 by 2, उसको हमें sec 60 degree के लिए उल्टा करके लिखना है, मतलब 2 by 1, तो क्या आएगा, 2 आएगा, यह हो जाएगा sec 60 degree का value, वो है 2, next हम लिखेंगे sec 90 degree का value, sec 90 degree का value निकालने के लिए हम कर देंगे, cost 90 degree का जो value है, उसको उल्टा कर के लिए देंगे, cost 90 degree का value क्या है, 0 है, 0 की निचे 1 है, मतलब किसी भी नमबार से जब हम zero को divide करेंगे तो हमें zero मिलेगा sec 90 degree में हमें क्या कर देना है cos 90 degree का जो value है यह था zero लेकिन zero की नीचे one है तो इधर हम क्या लिख सकते है one को उपर लिख सकते है zero को नीचे लिख सकते है तो zero से हम किसी नमबार को divide नहीं कर पाएंगे यह क्या बन जाएगा not define बन जाएगा not define तो हमें इधर लिख देना है not define not define cosac का अंगल भेलो निकालने के लिए अगर हम चाहे तो sec का जो भी अंगल भेलो हमने इधर निकाला है उसको रिभास करके लिख देने से ही cosac का सभी अंगल भेलो हो जाएगा मतलब sin का भेलो जैसे हमने cos की जगा पर रिभास करके लिख दिया है ऐसे हम लिख सकते है लेकिन हम इसको easy तरिके से निकालना भी सिखेंगे कैसे हम इसका भेलो निकाल सकते हैं तो cosac का अगर हमें किसी भी अंगल भेलो चाहिए तब हम क्या करेंगे sin का जो अंगल भेलो है उसको उल्टा करके लिखेंगे for example cosac का हमें 0 दिग्री साहिए तो हम क्या करेंगे sin 0 दिग्री का जो भेलो है 0 दिग्री इक्वेल तो 0 है उसको हमें इधर उल्टा करके लिखना है तो sin 0 degree equal तो 0 है यह तो 0 है, 0 की नीचे 1 है इधर अगर हम उल्टा करके लिखेंगे तो 1 उपर जाएगा 0 नीचे आएगा तो 0 से हम किसी भी number को divide नहीं कर पाएंगे यह बन जाएगा not defined not defined तो इधर हमें लिख देना है not defined कॉसेक 30 degree का भिलू निकालेंगे कॉसेक 30 degree तो उसके लिए हम दिखेंगे sin 30 degree का भिलू कितना है sin 30 degree equal to भिलू है 1 by 2 उसको जाज समय उल्टा करके लिख देना है 2 by 1, 2 भिलू आजाएगा 2 तो इधर लिख देना है 2 next हम लिखेंगे cosac 45 degree equal to हमें लिखना है sin 45 degree का फेलो sin 45 degree equal to 1 by root 2 तो cosac 45 degree के लिए हम क्या करेंगे scroll ता करके लिखेंगे finally आ जाएगा root 2 तो इधर हो जाएगा root 2 अभी हमें 60 degree का फेलो फाइन करना है cosac 60 degree तो इस फेलो का फाइन करने के लिए हमें पहले sin 60 degree का फेलो कितना है वो जानना पड़ेगा वो है root 3 by 2 तो cosac 60 degree के लिए हम क्या करेंगे इस फेलो को उल्टा करके लिखेंगे 2 by root 3 हो जाएगा यह हो गया है cosac 60 degree का फेलो इधर हमें लिख देना है root 3 by 2 अभी हम cosac 90 degree का फेलो फाइन करेंगे cosac 90 degree तो cosac 90 degree का फेलो फाइन करने के लिए हमें sin 90 degree का फेलो जानना पड़ेगा तो sin 90 degree equal to हम जानते है 1 यह जो 1 है उसकी नीचे 1 है तो cosac 90 degree के लिए हम क्या करेंगे इसको उल्टा करके जब लिखेंगे यह 1 उपर रहेगा और उपर का जो 1 है वो निचे रहेगा लेकिन 1 1 को जब divide करेंगे तो क्या आएगा 1 ही आएगा cosac 90 degree का फेलो हमें मिल जाएगा 1 तो इधर आमें लिखी देना है 1 अगर हम साहे तो ऐसे भी यह जो trigonometric ratio है cos 10, cos, sec, cosac सभी का फेलो निकाल सकते है यह जो table है यह table आप लोग वो याद हो जाएगा कैसे याद हो जाएगा जब आप लोग इसकी related question को solve करेंगे जादा से जादा जब solve करेंगे तब आप लोग को यह बहुर ही easy से याद हो जाएगा लेकिन जब कभी confusion आएगा कि इसका फेलो कितना था जब इसे confusion आएगा तब आप लोग ऐसे formula यूज करके एक बार check कर सकते है कि वो फेलो जो मैंने सोचा है वो correct है या नहीं जास इसके लिए हम इसे समझ सकते है मैंने दिखा दिया है कि कैसे हम इसका फेलो निकाल सकते है तो आप लोग ये जो formula है formula को यूज करके confirm कर सकते है मतलब जो आपने सोचा है वो सही है या गलत उसको confirm कर सकते है